इस ताइप से भाई यहां पे आप देख रहा ना यह इस ताइप से पॉंक्रिट धाली किया जाता है यह उसम अच्छा है हलकी दिप वार हुई रोड हलका था कीला हुआ पर बहुर अची लग रहा है दोस्तों यह चल रहा है अपना काम यह आरी भाई पेवर की फिनिशिंग पूरा मटरियल भैला लिया जाता है अब नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोगोव सभी लोग बढ़िया ही होंगे तो मेरा नाम है रागव सवागत करता हूं आपका हमारे स्वाइब चनल पर तो दोस्तों आज के दिन हम लोग स्टार्ट करने वाले हमारा पीक्यूसी कर पिछले बाई दो से तीन देन में बहुत जादा वी जीते बाई एक PQC की तैयारी करने के लिए इसमें बहुत सार एकट कराम होते बाई अभी मैं भी इसको फस टाइम कर रहा हूं तो इतना मेरे को भी इसका पता नहीं था पर अभी जब छोटे-छोटी चीजे अब पता चल जाता ना तो भाई PQC फढ़ जाती है अपने उसके उपर जो टॉप रहता न उसको पर रहना क्रैक्स आ जाते तो इसलिए टेंपरेचर अभी बहुत अच्छा है मौसम ठीक है तो इसलिए दिन में चालू गया नहीं तो अम लोग शाम को करने वाले थे पांच बजे के बा पड़ेगा क्योंकि यह पिक जो अपना डील सी है ना डील सी बहुत ज्यादा हो गया तो इसके अंदर ड्रिल करने पड़ेंगे पैग रोड लगाने के लिए और पूरी सुविदा के साथ दो कि इसने सारे आदमी लगे हुए तो भाई अभी प्रपरेशन कर रहा है पर चा लग गया है चैसे आप देख रहें लेबल देके चलती है डिटेल वीडियो में बाद में बनाऊंगा आज में दिखा रहा हुआ है काम अम लोग कैसे सचीन चाहतें तो इसकाम में लगा हुआ था ना वो दिखा रहा हुआ है इसके लिए बहुत पापड बेलने पड़े जो एक्साविटर रहेगी हो माल को भाई फैलाएगी और और वही बराबर भी करती जाए वाग पीछे से केबल लेबल उसको फिनिशिंग देती जाए यही तरीका रहता इसका तो यह यहां पर आप देख रहा ने यह अपना डंपर आगया एक्साविटर सामने कड़िये अ क्योंकि क्या होता भाई हवा चल रही ना उड़ रहा है बहुत अभी तेको भाई कितना बोरे बोरे डाल डूल के पत्थर बत्थर लागए जैसे से इसको रोका हुआ है यह है अपना पेवर और यह आया पहला डंपर अभी इसको अलोड करते हैं तो इसे साफ से भाई यह यह आप देखर ना गुद्राय टाइप ही रहा है जासा कर्म में रहता वैसा यह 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 आपर डाल दी जागा पूरा तमपनर तर आल ठाली हो जाएगा ने यह एक्सावेटर लेके अंदर अदर पर एक्सावेटर से बडाबर हो गाई है आप देखर ना यहां पर देखरा ना यह इस टाइप से कॉंक्रिट धाली किया जाता है यहां तो सूका ड्राइ टाइप का था भाई यह मैं 35 होगा मेरे साथ से और मैं आपको जोगी रहेगा कंपर पता है बाई एक चीज और बताता हूं मैं आपको एक्सावेटर की जरूरत इसलिए भी पड़ती क्योंकि इसमें कॉंक्रिट में तो बाद उपर जम जाता ना जैसा आप यह दिख रहा है एकदम नीचे नहीं आए अब यह द्राइबर भी हमारे सब्सक्राइब पहले से पहली बार गर रहे है तो दो एक दिन लगेंगे उनको यह इस साथ हो गया गाड़ी खाली अब है अब भाई एक्सावेटर लेते हैं इसको बराबर करते हैं तो भाई यहां पर अभी एक्सावेटर जो अपना मशीन म मशीन के ऊपर ही खड़ाओं और इसके फंक्शन अगेरा जो मैं डीटेल में जो इसका वॉकरांड करूंगा रिवीव बनाऊंगा एक तिन भाई फुरसत वजांद फिर बनाऊंगा अभी तो भाई काम में इतने ज्यादा अभी थी क्या बता है हल्की फुल की बारिज की फ पहलाना चालू करेंगे और उससे पहले आज नया काम चालू किया तो यहां पर फूजा फूजा की जाई यह बाई साब लोग कर रहा है पूजा होने के बाद फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ तो यहां पर अभी ओरी पूजा कॉंक्रिट के साथ पेवर की तो इसी साब से भाई अभी यहां का आज का कारिक्रम हम लोग चालू कर रहा है तीन-चार दिन भाई इसी के चक्रम बहुत जादा बीजीते भाई यह क्या है इसके लिए बहुत जादा करना पड़ता है अभी तो इसमें भाई इस्तिंग वाईर के लिए तो इसमें ड्रिल करने पड़े तो ड्रिल की बिएस्था करो यह करो हो करो इस तो अभी एक डंपर करेगा जब खाली होगा उसके बाद प्र आपना कालिक्रम आगे की तरफ बढ़ेगा दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं यह हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है हम लोग अभी 100-500 चैनेश पे हैं और इसमें भाई जो पेवर चलती है पुली सेंसर पेवर रहती है इसका स्टेरिंग भाई यसा कर्म मशीन का था यसा ही रहता है पूरा स्टिंग वायर पर चलेगा है इसी के ऊपर इसका स्टेरिंग धिक्स है तो बाई दौनों सैंसर यहां पर लगे रहते हैं जैसे कि आप देख रहा ना यहां पर चॉली साननीग होगी दोola स dewक्षा ये लगावा यह को सामने लगा ओर बाई अभी पहुंछगाई है अपनी एक्सकेवेटर यहां पर तो अभी अपन मटरेल को फैलाना चालूगन करते हैं यह पांज पास अभी अमरीक पाली जो हमारे फैबरेड है तो वह लगे होग इसको बराबर करने ज़ते हैं तो वह करते चेलेंगे तो करने का तरीक वतार हुं भाई तो अब य॥्ल भाहार क biology मैंनुली प्रावध मिया यह इसे सहाब पहले डंपर खाली होगा मैंने बता जाए पहले डंपर में कुछ भी नहीं होगा जैसे यह हुआ तो अभी पहले डंपर आगया और अभी आया यह दूसरा वाला टिपर अपने दूसरा वाला टिपर को भी इसके पास में लगे खाली कर जाए एक्सेवेटर भाई एसे ही रही जो रेटिजन की कंपनी की जो पेपर आती है वो फुली ऑटोमेटिक रहती है उसमें सारा काव खु़ी करती है अब इसको खाली करते है पहले इसको इसमें तुस्ते एक चीज और जहने गाड़ी एक तम भी सेंटर में लगे तो ज़्याद अच्छी बात है नहीं तो के माल बहार चला जाता है यह अब यह वादी घाली करते हैं इसको फैलाते हैं पीच बीट में जो अगर माल जा उपर उपर कभी को जाता है यह देखिए दो अभी एक्साइवेटर की पोजिशन यह रहेगी और पीछे अपनी पेवर के उपर यह अपनी पेवर है अपना अपना उपरेटर है और एस टाइब आगया के गाड़ियां खाली होते जाएं पीछे तर पेवर लेवल करती जाएं यह एक प्रसीजर है और बह प्रसीजर होते हैं तो क्यों काम चालू करने का ही वीडियो बना रहा हूं तो नॉर्मल वीडियो रहते हैं उस टाइब से डिटेल वीडियो में आपको मिलेगा वाई कल जब थोड़ा तसल्लीत जलेगा ना आज कि आप यहां पर भीड़ बहुत है अधिकारी लोग इतने अधिकारी वीडियो में कैसे बना रहा हूं मुझे ही पता है पर टेंपरेचर अच्छा है वासम अच्छा है हल्की जी फुआ हुआ हुई रोड हलका सा कीला हुआ पर बहुत अची लग रहा है क्योंकि प्रफेक्स टेंपरेचर है तो अभी वाई जो गाडी के अंदर जो म अधिक वाहा है तो दोस्तों यहां पर आप देखर है यहां पे अभी हमारी चाल्लू होगा है यह आप देखर है यह जो हलाँ हो पीच्व CBS की लेंग होरी है वही है आपना पेवर छोटा है पांच मीटर की वտट को जबाशा है और इसमें जो साड़े चार-चार मीटर का जो पैनल रहता न एक्स उस पर हमारे डॉबल बार लगाए जाते हैं और यह मैं आपको नजदिक से दिखाता हूँ यह कुछ इस टाइप से काम करती ही फेवर आप इस टाइप से इत्में यह एक यह जाए करते हैं यह यह रहता है यह फेवर आगे चलता रहता है यह वाला किस्सा है इसमें इसमें बाद मेंदाव तिकनेस चेक करने की जरूब कुछ भी करने की जरूप नहीं है केबल आप जैसे आएप सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों यह चल रहा है अपना काम यह आरी भाई पेवर की फिनिशिंग आप देखने ना यह इस टाइप से फिनिशिंग आ रही हो और यहां पर आप दखिए तो शट्रिंग लगाने की ज़रूद नहीं पड़ती यह पेवर खुती कॉम्प्लेक सब्सक्राइब करती है यह कुछ इस टाइप से आ रहा है और बाकी पीछे जो चोटा मटा अभी कहीं स्टार्टी किया ना वाई तो स्टार्टिंग में थोड़ा था में प्रॉब्लम आदा है तो उसको भाई अभी आप रिपेरिंग कर रहे हैं यह आप देखना यह चलता अपनी दो से ती गाड़ी खाली होई तीसरी वाली आ गई है और यह तरीका है वह आपको पता ही है यह आगया कॉंक्रीट और इसको इस टाइप से खाली करकर गया आगे बढ़ते जा रहे है तो इसमें एक चीज का बहुत आ रहा है थंड़ा है तो डामर वाला जो काम रहत कि देड़ किलोमेटर बनाई तो पर इस पीक उसी में वाइक काम दोड़ा स्फलो चलता है और इसमें फाइदा यह है कि इसमें आराम है तो कि यह ठंड़ ठंड़ा मौसम में चलता रहता है आपका टेंपरेचर से कोई इसू बगरा नहीं रहता और ज़्या चलता बैसाव अभी तो मुखाम अच्छा है तो हम लोग दिन में कर रहे हैं तो यह वाई तीसरा आची तीसरी वाली गाड़ी खाली होती है ज्यादा नहीं करेंगे भाई हाट दस गाड़ी यह डालेंगा जिक ट्राइल तरेका है कलते फिर काम थीचेंगे फिर आगई पड़ेंगे तो बाई परस्नली वाई एक बात बोलूं तो यह वाला काम मेर को तो बिल्कुल नहीं जाएगा अपना काले वाला डामर का काम सबसे अच्छा काम लगा एक तरफ से करते जाओ लगा ता गाड़ी आती जाए खींश से जले जाओ इस काम में थोड़ा सा है वाई वाई तो बाई जाओ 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 जलती इस टाइप जो सिंगल रोड रहते इसमें पांच-पांच मेंटर के पैनल बनाए जाए तो यह आगा है अपनी मश्चाडी अब इसको खाली करते अच्छा माल लगा थोड़ा सा उपर तो ले रहा है शुटा एक जिए अड़ अब दोस्तों आप देख रहा है यहाँ जासा कि इसमें बराबर मट्रियल चाहिए अभी आप एक्सावेटर देख रहा है थोड़ा सा आगे कम पढ़ रहा माल तो आगे पूरा भरेगा उसका होपर तब भाई पेवर आगे बढ़ेगे माल पेवर में कम पढ़ेगा तो यह कुछ इस टाइप से चल रहा है काम तो भाई कुछ इस टाइप से आप देख रहा है यह इसा पूरा मट्रियल भैला लिया जाता है यह इसका जो आगे का जो हपर इसमें तो रहता नहीं है इसमें कुछ इस टाइप से रहता है यह इसा पूरा फिल करके चलना बढ़ता है यह अभी एक्साइबेटरा बन पीछे लेकर जैसा पूरा भर लिया ना भी कोई दिक्कत निभी पेवर आगे आजाए और जो डंपर है उसको जतना पीछे आजा उतना खाली करो जो दूंप इसे साथ से कॉंक्रीट का यह किसा रहता भाई यह अलका सा स्टैट और यादा तो आपको इसे साथ से खाली करने अपड़ेशा पूरा इस टाइप से वाई हमको एक्साइबेटर का काम भाई यह है एक तो यह मट्रियल फैलाना हो गया और दूसरा अगर गाडियों में से काम भी यह है थोड़ा बहुत ही माल गाड़ी में नहीं रहना चाहिए तो भाई यह कॉंक्रीट हो जाती है चोटा मोटा है वह यहीं पर अभी यह जो मैट्रियल फैल गया इसको हलका मुलका लेवल करके पेवर को आगे बढ़ा सकते हैं पेवर के जो यह आगे जो रहता न इसमें माल फुल फुल रहना जाहिए अगर इसमें कम रहेगा तो भाई चला के कोई मतलब नहीं है तो भाई यहां पर आप देख रहे ना यह अभी चोटा मोटा कॉंक्रीट यहां पर गिर जाता नो इसको एसमें मैनुवली साफ करना पड़ता फाउडे से जैसे यहां पर कर रहा है ना यह इस हिसाब से और एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको यहां पर यह आप देख रहा ना यह इसके नदर एक बार लगा जाए लोग इसको यह आपको ऐसा जॉइंट मिलाने के लिए लगा जाते हैं दोनों साइट रहेंगे यह और एक चीज़ और दिखा तो दोस्तो टाइम होगा है लगबख साम के साथ बज़े का लेंग अभी कंटीनु चले की लगवे नो तस भए तक और एक चीज़ और बता रहा हूँ भाई यह आप देख रहना अभी यहां पर टीजी लगाई भाई इस मशीन में मैं पहली बार देख रहा हूँ इसके अं यहां पर बिल्कुल नहीं है वाई आम यहां पर अपना डीजी चालू गर्के यहां पर यहां पर जाते को लाइट लगा है यह नहीं लगा कर दो किया आज हम अब पुछ इस ताइब पीस्ताय के वादे बड़े बड़े उनसे वीजिबिलिटी बोट अची आथी है और सांसे आप देख रहा है जो एक्सवेटर अपना माज परावर करती है रही है और अपना अपना पाम करती है पीचे की फीलिशिंग पीचे की एक बार उतिखा दो और अज का फ्लोक भाई एंट करते हो यहां पर यह इसका विजिबिलिटी आ रहा है पीचे से यह आप आले हम लोग तो सरपेस देखो वाई जो छोटा मोटा भाई रिपेरिंग जैसे आ जाता कभी-कभी एज टूड जाती है तो उसको भाई साथ-साथ रिपेरिंग भी करने पड़ता है तो वह रही है और अभी थोड़ा सा टाइम हो गया तो अभी भाई ग्रोग करनेंगे त तो वह टैक्सर नी मोलते है उसको जो निशान मना जाते है जैसे ब्रेक्स बगेरा प्रोपर लगे फ्रिक्शन प्रोपर मेले टायरों को तो वह भी थोड़ी देर से बन करेंगे तो वह भी दिखाऊंगा झालों को ट्बाप करेंगल एछाए तो भी दो प्रोपर प्रोपर मेले भी ठालों करेंगे जाते हैं थारओ भी लग राद म्हा चार तो दोस्तो होब आज का ब्लॉग आपको पसंद आया होगा मैंने चोटा मोटा ब्लॉग बनाया ज्यादा बड़ा बनाया नहीं तो आज का ब्लॉग में इतने मिलते हैं मिलना ही वीडियो में थंदे बाद